कि अग्याइज वेलकम बेक टो वार चैनल विजन अकेडमी क्लासेस जिससे के आप सब लोग जानते हैं हमारे स्टेटीजी की क्लास से रही है इसमें हमारा आद का लेक्चर रहेगा विभिन जो अंतराष्ट्री संगडर हैं अनके बारे में जैनकal लेंगे तो पहला दिया हुआ है आपको यूऔर कि सजुक्त रश्ठर संभ इसका फिल्फूर मोता है यूनाइटेट नेशन ऑरकिनजिशन produkt तीक है सबस्क्राइब तो नाम सब्सक्राइब उसका नाम सब्सक्राइब यह अगले के चलते हम दिया हुए अंतर्राष्ट्रिंग आया ले इसे बोलते से इसका फॉल्फो मता है इंटर्डेश्टिल कोर्ट ओफ जस्टीज तो यहां लगी यादकना इसे इसकी स्थापना हुई थी आपके 1915 को इसका जो मुख्या लई है वो नेदरलेंड के दरहेग में है अध्यक्ष वह अब्दुलकावी अहमद यूसूफ जी इसके वरत्मान में अध्यक्ष है उनके वर्तमाने सदस्देश जो है वह है 24 इसके सदस्देश है ठीक है अगना देखते हैं अंतरराश्च्री मुद्राकोष यानिकि IMF इसका फुलफोंग होता है इंटरनेशनल मोनेटरी फंड आईमेजिए इस्थापन होती उन्हें इसको बुख्या ले वर्तमान में वोशिटन डीशेंस्टी को लुख्या ले आध्यक्ष अध्यक्ष्य है कर्स्तेलीयन जोर्जी वर्तमान में अध्यक्ष्य सबस्त्य देश की संख्या जो 189 वह सबस्त्य आस्ति में जुड़ा था यह नुरु देश आई एमस्त का सबसे आखरी में जुटें वालत देश हैं, तो टॉल संख्या जैकर 189, है इनके सब्सक्राइश के संख्या तो इसके स्थापना हुई थी आपकी 1919 में इसका जो मुख्या लेव जीनवा में है जीनवा कहा पर है आपका स्विट्जर लेंड में इस्तीत है ठीक है वर्तमान में इसके जो अद्धिक्ष है वो गायराइडर जी है गायराइडर आई एल ओएन के अंतराश्ट्रिक श्रम संगतन के वर्तमान में अद्धिक्ष है और आई एलो के जो सदस्य देश है वह आपके 185 विट्टोडर 185 विसके सदस्य देश है भी वर्तमान में अगलत दिया हुए आपको इंटरपोल इसका फॉलफॉम होता है इंट स्तैक्स्क्न के तथमान में अध्यक्षाे वह एक किंजों यांग है गला दिया हुए अको संगतन यानि कि FAO इसका फुल्फॉम होता है फूड एंड एग्रिकल्चर और्गनाजेशन इसकी स्थापना हुए थी आपके साइनटीफिक एंड कल्चरल और्गनाजेशन इसका फूल्फॉम हुथ आपके चल्चर और्गनाजेशन ठीक तो इसकी स्थापना होई थी इसको युनिस्को की स्थापना वह फ्रांस के राइज पेड़िस में इसके का मुख्या ले वर्तमान उद्यक्षा युनिस्क्राइज वह आंध्रे आजौर्नेजी है ठीक है और वलतमान में युनिस्ट को उरके जो सदस्ट से देश को की संख्या है वह 193 सदस्ट से देश है इसके इसके ठीक है अगला देखते हैं युनिसेफ दिया हुआ है आपको तो युनिसेफ की फुल फॉर्म को पता होने चीए उनाइटेड नेशन इंटरनेशनल चिल्रन्स फंड फॉल फॉर्म युनिसेफ की स्थाइबन होकी है उनेशन इसके वरतमान में जो अध्यक्ष है वह हेंड़िता एच फॉर्स के वरतमान में अध्यक्ष है और वरतमान में इनके सदस्य देशों के संखे किती है 190 सदस्य देशे अब ना दिया हुआ आपको विश्व स्वास्ते संगट आने की डव्यू एच्छों इसका फुल्पुम होता है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन आप सभी को पता होगा तो इस वर्ल्ड हो की इस्थाफ में हुए थी तुल्ट होगा अब इसका वर्तमान मुख्या लेह है वह में स्थीखते जनवा आपको पता है सुछ जैलेंड में स्थीखते ठीक है इसके वर्तमान में अध्यक्ष है आपके ब्यॉक्त हर्ष्वार्य कर यह भारत के स्वास्थ मंत्री है अभी हाली में चुने गए है डवल अगला दिया हुआ आपको Natoo Natoo का फुलफर्म होता है नोर्थ अट्रितिटी और थीक्ष ध्यान रखना यह नॉर्थ अट्लांटिक ट्रिति और डाइशन नाटव का फुलफर्म होता है इसकी स्थाफन होगी थे आपकी उनुंपचास को इसका मुख्या ले है आपका बुसेल जो की बैलसर में में स्थित है depressives की दीट है यूर्ट इसका उत्री मेसीड हो रिए तो थया नट्स कि फूल्पॉम एक इसका फूल्फॉर्म हता है इंटरनेशनल atomic energy Agency अब होता है इन्टरनेशनल Atomic Energy Agency इसका फौत्रम होता है इंतरायच्ती पर्माणुग अभी करनका ठीक है स्थाब्न में इसका मुख्याले वर्तमान में वीएना शहर में और इसके जो महानी देशक है वरतमान में वह आपके राफेल ग्राश्ची इसके वरतमान में महानी देशक है आप इसे आद कर सकते हो इसे की जो पर्मानू है वह भी एक तरसे पर्मानू हतिया की टैप में यूज रोता है पर्मानू का और जो राफेल है यह भी हतियार है राफे अगला दिया हुए को स्यूक्त राश्टर विकासश्व कार्री इमने की UNDP इसका फूल फॉर्म होता है युनिटेड नेशन डेवल्फन प्रोग्राम-्यूनिटेड नेशन डेवल्फन प्रोग्राम- तोध्यान रहने का फुल फॉर्म इसके स्थापना 1965 में हुई थी इसका मुख्याली है न्यू यूर्क शहर हुए और इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष है वो अचीव इस टेनर इसके वर्तमान में अध्यक्ष है यूएंडीपी के इनाइटे नेशन डेवलप्मेंट प्रोग्राम यानि कि सं क्यल्वाजे ने-व्क इसके इसरूपना Ёछीय मुख्याली है वर्तमान में मनिला छहर में मनीला कहां पर है फिलिपीन्स में है मलीना मनीला ठीक है इसके वरतमान में जो अध्यक्ष है वो मात्सुगू असा कावा इसके वरतमान में अध्यक्ष है इसके वरतमान में जो सदस्च देश है उनकी संख्या है आपकी 68 जिसके सदस्च देश है वरतमान में ADB के अगला दिया हुए आपको दक्षिन पूर्वी एशियाई देशों का संग यानि की आज एसियान दिया हुए तो इसकी फुल्फर्म आपको पता में जही है एसियान की फुल्फर्म होती है आपकी एक बार फिर से समझ लिए एसियान ऑफ साउथ इस्ट ऐस्यन नेशन इसकी फुल्फर्म होती है इसकी सथापना उननिसस्ट सुनसट में होई थी 1967 में अ महास्ची भी मिन इसके महास्ची में वर्तमान में ऑवर्तमान में सदस्य देशों की संख्या है वह तशनगे दश है इसके वरतमाम, सदर्से देश again के एशनगी फुल्फॉर्म पता है आपको Association of Southeast Asian Nation इसकी फुल्फॉर्म है अगला दियाब को दक्षेस यानि कि इस है हिंक्षेंग बलते है शांक सांक इमारे मारे सुना वहगा आप साथ का फुलपोर्म है South Asian Association for regional corporation इसका मता साथ का South Asian Association for regional corporation का फुलपोर्म है इसकी स्थाबना होगती है उन्हों कि पिच्च्चार्ची को इसका जो मुख्या ले है वो नेपाल के रचधनी का अठ माड़ों में इसका मुख्या लई है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष है तो अफगनिस्तान भारत बांगलदेश भूटान माल्डिव नेपाल तागिस्तान और स्रिलंका यह आड़ देश है यह सार्क के सदस्य देश है तो ध्यान अशना इसके बारे में अगला दिया हुए आपको संयुक्त राष्ट्र विकास परिश्यर यान की यू एन एच्छी आर यू एच्छीर का फुल्फॉम बतावना चाहिए यूनाटेड नेशन्स हाई कमिश प्रिशे में रिप्यूजी इसका फॉल्फॉम होता है एक बार फ्यूसिंग लिजी ए यूनाटेड नेशन्स हाई कमिश्नर पर इसका फॉल्फॉम होता है सहिंच्वत राष्ट्र विकास परिशुत इसकी स्थापना हुए थी 1903 में स्थापना हुए इसका मुख्याल है व सतिष्टप को विश्वव व्यापार संकतन इसका यही कि डाब्यू टी ओ इसका फॉल्फों होता है वड़ ट्रेड और अशेठेशन विश्वव व्यापार संगतन संगतन इसके स्थापना धूंध नहींसop 95 में इसका जो मुख्याले वरतमान संख्या ब़तमान में 16 4 ठीकशित के अगला दिया हूए तक fast आपको पता होगा इसका फुल्फॉम होता है बे ओफ बंगल इनिशियाटिव फॉर मल्टि सेक्टोरियल टेक्निकल एंड इकोनोमिक कॉर्परेशन इसका फॉल्फॉम है इसकी स्थापना हुई थी उनिस्टो संत्यानवे में वर्तमान में इसके जो महा सचेव है वो शाहिदूल इसमाइल इसक лав के वर्तमान में महासाची वह बीम स्थेक के वर्तमान में वाम सथिय। सदेस्षी तेक वो सात है ठीक है तो ध्यान रखना बेम स्थेक के बारे में भैंब शेकर फुल्फॉम है बे बंगार इनिसियेटिव फॉर मल्टि सेक्टोरिल टेक्निकल एंड इक dec. नामिक कॉर्पोरेशन इसका फुल फॉम है अगला दिया आपको संगाई सहयोग संगतल इंग्श में से बोलते हैं स्यों का फॉल फॉम है वह आपका संगाई कॉर्पोरेशन और्गनाजेशन इसका इसके इस्थापना 2001 में हुई थी इसके जो महासाचीव है व्लादिमें इसे हिंग्डियों बोलता हैं एएवानिकि एक शेनिंटी उटयक्शत हो से दो बें इसके मुख्याले वर्तमान में अधेश अबाबा में है और इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष है आपदूल फतह ल्चिसा के वर्तमानएं अध्यक्ष है आफ одно सिज उनियनन के और इसके अगला दिया हुए आपको ब्रिक्स ब्रिक्स का फुल फॉर्म होता है ये पांच देशों का बनाए गया है इसको तो ये जो ब्रिक्स है इसमें पांचो देशों के नाम को दिये हुए ब्राजिल रसी आई से इंडिया अगी भारत चाइना और इस से शाओथ अफ्रिका ये इसके देश जो है और इसका फुलफों में ब्राजिल रसीया इंडिया चाइन और शाओथ अफ्रिक्स बना हुआ है इसकी इस्थारना 2008 में हुए थी और इसके वर्तमान में सदेश आपको बठा दिया हमनें पांच इसके सदेश तो द्यान रखना है तो वाइस यह हमारा वीडियो कंप्लेट रहाता है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए अगर आप चैनल पर नहीं होते सब्सक्राइब कर दिजिए और पास में जो बेल आइकन आपको वीडियो के नॉट्रिफिकेशन मिल जाए तो एसे वीडियो देखने के लिए बन रही है हमारा चैनल पर वीजिन आकेडिन क्लासेज तो मिलते एकले वीडियो में थेंक्यू